Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, मिशन प्रेरणा की ई पाठशाला फेज फाइव, दोस्तों इसके अंतर्गत 3 जुलाई 2021 को पत्र निर्गत हुआ और ये पत्र उत्तर प्रदेश के समस्त जिला अधिकारियों एवं समस्त जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को दोस्तों प्रेषित हुआ, जिसमें इस बात का हवाला दिया गया कि परिषदीय शिक्षक मोहल्ला कक्षाओं का शुभारंभ करेंगे। तो दोस्तों, मोहल्ला कक्षाओं में जो खास बात है वो ये है कि मोहल्ला कक्षाएँ हेडमास्टर, विद्यालय प्रबंध समिति के अध्यक्ष और उसके समस्त सदस्यों के साथ एक बैठक करेंगे। उस बैठक में विद्यालय जिस गांव में स्थित है वहां के गांव के प्रधान भी दोस्तों आएंगे, शामिल होंगे। सर्वसम्मति से ये तय होगा कि मोहल्ला पाठशालाएं आखिर कहाँ चलाई जाएं। वो सबसे सुरक्षित स्थान शिक्षिकाओं के लिए, शिक्षार्थियों के लिए वो कौन सा सुरक्षित और अच्छा स्थान हो, इसका निर्धारण ग्राम प्रधान, विद्यालय प्रबंध समिति के सदस्य, अध्यक्ष एवं हेड टीचर के द्वारा सामूहिक रूप से सर्वसम्मति से दोस्तों तय होगा। लेकिन मोहल्ला पाठशाला में एक बात और है, वो महत्वपूर्ण बात यह है कि कुछ बच्चे जो कि मोहल्ला पाठशाला में प्रतिभाग नहीं कर रहे हैं, वहाँ पे हेड टीचर की अध्यक्षता में शिक्षक संबंधित घरों में होम विजिट्स करेंगे, उनकी काउंसलिंग करेंगे। तो दोस्तों ये देखा जा रहा है, ये घटनाएं प्रकाश में आ रही हैं कि जब शिक्षक शिक्षिका भाई बहन गांव में दोस्तों विजिट करते हैं बच्चों के घरों में, तो वो अपरिचित से रहते हैं। वैसे तो आवारा कुत्ते जो परिचित चेहरे हैं उनको अटैक नहीं करते, लेकिन अपरिचित से जान पड़ रहे शिक्षकों को, और शिक्षकों में दोस्तों भय भी होता है, क्योंकि जानवर जो भी होते हैं गांव देहात में, वो जहाँ पे पैनिक होता है, जहाँ पे फियर होता है, वो उसे बहुत ही ईजिली अपने सेंस से रिकॉग्नाइज कर लेते हैं और दोस्तों अटैक करते हैं। अब ये मोहल्ला पाठशाला के लिए जो गांव के आवारा कुत्ते हैं वो बहुत बड़ी चुनौती दोस्तों प्रस्तुत कर रहे हैं। इस चुनौती का डट के सामना करना है और कैसे इससे निजात पाई जाए दोस्तों, पूरा का पूरा इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे। तो आते हैं दोस्तों, शुरुआत करते हैं, देखते हैं कि आखिरकार मोहल्ला पाठशाला में आवारा कुत्ते अपनी कैसी भूमिका अदा कर रहे हैं और आने वाले समय में कौन से खास प्रभावी कदम उठाने की ज़रूरत है।
दोस्तों, ये पत्र जो कि आप देख रहे हैं, महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक कार्यालय से प्रेषित है। प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान समस्त जनपद उत्तर प्रदेश को, जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश को ये पत्र दोस्तों प्रेषित हुआ है। साथ साथ जिला अधिकारी को भी ये पृष्ठांकित हुआ है और मिशन प्रेरणा की ई पाठशाला फेज फाइव की इसमें बात हो रही, इसी के तहत ये पत्र दोस्तों तीन जुलाई 2021 को जारी हो रहा है। यहाँ मोहल्ला पाठशाला की बात हो रही है। मोहल्ला कक्षाओं का संचालन, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया कि कोविड 19 प्रोटोकॉल का अनुपालन सुनिश्चित करते हुए प्रेरणा साथी के सहयोग से शिक्षकों द्वारा मोहल्ला कक्षाओं का संचालन किया जाए। मोहल्ला कक्षाओं के प्रभावी संचालन हेतु निम्नवत निर्देश दोस्तों दिए गए हैं। पहली जो महत्वपूर्ण बात है कि हेड टीचर द्वारा ग्राम प्रधान विद्यालय प्रबंध समिति के सदस्यों एवं अभिभावकों से अपेक्षित सहयोग प्राप्त करते हुए मोहल्ला कक्षाओं के संचालन के लिए सार्वजनिक स्थान यथा पंचायत भवन, ग्राम सचिवालय, खेल का मैदान इत्यादि का निर्धारण किया जाए। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात जो अंत में दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जिन अभिभावकों द्वारा बच्चों को मोहल्ला कक्षाओं में नहीं भेजा जा रहा है अथवा उन्हें अनियमित रूप से भेजा जा रहा है, ऐसे परिवारों को चिन्हित किया जाए तथा होम विजिट्स के माध्यम से उनकी काउंसलिंग करते हुए मोहल्ला कक्षाओं में बच्चों की प्रतिभागिता सुनिश्चित कराई जाए। दोस्तों, समस्या अब यहीं से आ रही है, क्योंकि शिक्षकों को होम विजिट पे जाना होता है और इस समय बारिश का सीजन है और आवारा कुत्ते दोस्तों बिल्कुल अपरिचित चेहरों पे अटैक कर रहे हैं। यहाँ एक जो वाकया जनपद प्रतापगढ़ में दोस्तों रिपोर्ट हुआ है वो ये है, मोहल्ला पाठशाला में बच्चों को पढ़ाने गए प्राथमिक विद्यालय पयागपुर औरिस्ता विकास क्षेत्र बाबा बेलखरनाथ धाम के हेडमास्टर श्री दयाशंकर मिश्र को कुत्ते ने काट लिया। साथ ही शिक्षकों की मदद से हेडमास्टर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बाबा बेलखरनाथ धाम में इंजेक्शन लगवाने पहुंचे। इस घटना से आक्रोशित शिक्षकों ने मोहल्ला पाठशाला को पूरी तौर पर अव्यवहारिक बताया है। शासन का फरमान है कि शिक्षक बच्चों को पढ़ाई कराने गांव में जाएं, तो शिक्षकों की प्रतिक्रिया ये है कि सर्वाधिक सुरक्षित स्थान विद्यालय में बच्चों को क्यों ना पढ़ाया जाए। बता दें कि इससे पहले प्राथमिक विद्यालय जयसिंहगढ़ के हेडमास्टर प्रजापति जी को भी कुत्ते ने काट लिया था। दोस्तों, ये दूसरी घटना है एक ब्लॉक में। यह जानकारी विशिष्ट बीटीसी शिक्षक संघ जिलाध्यक्ष डॉक्टर विनोद त्रिपाठी ने दी। दोस्तों, ये पत्र में भी रिपोर्ट हुआ है, मोहल्ला क्लास से लौट रहे शिक्षक को कुत्ते ने काटा। बेलखरनाथ धाम विकासखंड के पयागपुर और गांव में मोहल्ला क्लास में पढ़ाकर लौट रहे शिक्षक को कुत्ते ने काट लिया। इससे नाराज शिक्षकों ने मोहल्ला पाठशाला को अव्यवहारिक बताते हुए स्कूलों में ही बच्चों को पढ़ाने की मांग की है। विशिष्ट बीटीसी शिक्षक संघ के जिलाध्यक्ष डॉक्टर विनोद त्रिपाठी ने बताया कि शनिवार को प्राथमिक विद्यालय पयागपुर और में तैनात प्रधानाध्यापक दयाशंकर मिश्र मोहल्ला क्लास में पढ़ाने गए थे। इस दौरान गाँव में गाँव में कुत्ते ने उन्हें काट लिया। दोस्तों, ये हेड टीचर हैं। आवारा कुत्ते ने अध्यापकों को अध्यापक को दोस्तों घायल किया है और ये मोहल्ला पाठशाला का मामला है। दयाशंकर मिश्रा जी हैं हेड टीचर। तो दोस्तों, ऐसे ही ये घटनाएँ जो है हो रही हैं और एक ब्लॉक की ये घटना है, जनपद में ये घटनाएँ पूरी की पूरी रिपोर्ट हो रही हैं पूरे प्रदेश में।
उनहत्तर हज़ार सहायक शिक्षक भर्ती में तृतीय चयन सूची में चयनित सफल अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र वितरित करते हुए माननीय मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ ने दोस्तों ये कहा था कि मोहल्ला कक्षाएँ संचालित की जा रही, एक चुनौतीपूर्ण कार्य है। हमें ये देखना होगा कि हम कैसे कुछ बच्चों को विद्यालय बुलाएँ, कुछ बच्चों को मोहल्ले में ही पढ़ाएँ और कैसे हम रणनीति बना करके मोहल्ला कक्षाओं को संचालित कर सकते हैं। खासतौर पे मोहल्ला कक्षाओं की बात ना करके उन्होंने ये कहा कि शिक्षा जगत के सामने कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी ने जो चुनौती प्रस्तुत किया है, कैसे हम उसका मुकाबला कर सकते हैं। तो उन्होंने दोस्तों ये बात कही थी कि कुछ बच्चों को विद्यालय भी बुलाने हैं, तो शासन ने दोस्तों संज्ञान में लिया है। हो सकता है आने वाले समय में एक जो विद्यालय में भी बच्चों को बुलाया जाए। खैर गांव में जो शिक्षकों की विजिट्स है वो एक प्रकार से आवारा कुत्तों को दृष्टिगत रखते हुए दोस्तों चुनौतीपूर्ण है और जल्द ही प्रशासन शासन इसका दोस्तों हल निकालेगा, ऐसा मेरा विश्वास है, ऐसा मेरा मानना है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन, ये लेटेस्ट अपडेट्स आपको कैसा लगा, यदि आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.